Hello everyone, most welcome. Today I am going to discuss about mnemonics vocabulary. Mnemonics vocabulary एक ऐसी ट्रिक है जिसमें हम किसी भी वर्ड को बड़े आसानी से याद रख सकते हैं। आज के वीडियो में मैं कुछ इम्पोर्टेंट synonyms लेकर आया हूं जो एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। तो आइए हम अपना समय बर्बाद ना करते हुए हम अपनी vocabulary की ओर आगे बढ़ते हैं। आज के वीडियो में मैं एक नया वर्ड लेकर आया हूं जिसका नाम है ऑप्सिनेट। ऑप्सिनेट का मतलब होता है जिद्दी, हटीला। अब देखिए इस वर्ड को कैसे याद रखना है। ऑप्सिनेट में एक वर्ड आ रहा है नेट, तो नेट को हम याद रखेंगे कौन सी नेट? मछली पकड़ने वाली नेट से। अब देखिए मछली पकड़ने वाला जो मछुआरा होता है वो बार बार पानी में अपने नेट को फेंकता है मछली पकड़ने के लिए। तो पहली बार में अगर मान लो मछलियाँ नहीं आती तो दूसरी बार वो फेंकता है, दूसरी बार भी अगर मछलियाँ नहीं आती तो तीसरी बार फेंकता है, और इस तरीके से वो मछली को पकड़ने के लिए बार बार प्रयास करता है। मतलब वो अपनी जिद पर अड़ा रहता है कि जब तक मछली उसकी नेट में नहीं आएगी तब तक वो मछली को पकड़ने के लिए अपनी जाल फेंकता रहेगा। तो इस टाइप से हम इस वर्ड को याद रखेंगे, ऑप्सिनेट। ऑप्सिनेट में एक वर्ड है नेट, नेट मतलब मछली की जाल। तो इसे हम इस वर्ड को बड़े आसानी से याद रख सकते हैं। इसका एक सिनोनिम है स्टबन। स्टबन का मतलब भी होता है जिद्दी या हटीला। अब देखिए इस वर्ड में दो शब्द जुड़े हुए हैं। फर्स्ट वर्ड दिया है इष्ट और सेकंड वर्ड दिया है बन। तो इष्ट जो वर्ड है इसको हम इष्ट से लगाएंगे। इष्ट का मतलब होता है ठहरना या रुकना, जिसकी स्पेलिंग है STAY। और बन मतलब होता है बांधना। तो किसी भी चीज़ को बांधने के लिए ठहरना या रुक जाना या अपनी जिद पर अड़े रहना, वह कहलाता है स्टबन। तो स्टबन को हम जिद्दी या हटीला से लगा लेंगे। नेक्स्ट सिनोनिम है इसका रिजिड। रिजिड का मतलब भी जिद्दी या हटीला होता है। अब देखिए रिजिड में एक साउंड आ रहा है जिड। जिड का मतलब जिद्दी, जिड का साउंड जिद्दी जैसा आ रहा है, तो इस टाइप से इस वर्ड को याद रखा जा सकता है। रिजिड मतलब जिद्दी। नेक्स्ट सिनोनिम है इसका फिक्स्ड। फिक्स्ड का मतलब होता है किसी जगह पर फिक्स हो जाना, स्थिर हो जाना। तो जब हम किसी भी कार्य को करने के लिए एक जगह स्थिर हो जाते हैं, फिक्स हो जाते हैं, मतलब अपनी जिद पर अड़े रहते हैं, तो वह कहलाता है फिक्स्ड। मतलब फिक्स्ड का मतलब भी जिद्दी या हटीला होता है। देखिए अब इस वर्ड को कैसे याद रखना है। अब देखिए आपने देखा होगा कि जो कर्मचारी है वो अपनी मांगों को पूरा करवाने के लिए आंदोलन या धरना देते हैं, तो वहाँ एक जगह क्या हो जाते हैं, फिक्स हो जाते हैं। कोई एक जगह चुन लेते हैं और उस जगह पर वो अपना धरना या आंदोलन प्रदर्शित करते हैं और एक जगह वो फिक्स हो जाते हैं। फिक्स क्यों हो जाते हैं? अपनी जिद को पूरा करने के लिए। तो इस टाइप से हम याद रखेंगे फिक्स का मतलब भी जिद्दी या हटीला होता है। नेक्स्ट वर्ड दिया है ऑब्ड्यूरेट।
ओब्ड्यूरेट का मतलब भी जिद्दी या हटीला होता है। अब देखिए इस वर्ड को कैसे याद रखना है। ओब्ड्यूरेट की फर्स्ट दो स्पेलिंग है OB, जो ऑब्सिनेट की स्पेलिंग से मैच करती है, और लास्ट में एक वर्ड आ रहा है इसमें रेट। रेट का मतलब होता है कीमत। किसी भी वस्तु की जो कीमत होती है उसी को रेट कहा जाता है। जब भी हम कोई सामान खरीदने के लिए जाते हैं, एग्जाम्पल के लिए जैसे हम किसी कपड़े की दुकान पर जाते हैं, तो कुछ दुकानों पर अपना रेट फिक्स होता है और कुछ दुकानों पर मोल भाव किया जाता है। तो जहां पर रेट फिक्स होता है वह दुकानदार अपनी कीमत पर बिल्कुल अड़े हुए रहते हैं, मतलब अपनी बातों पर अडिग रहते हैं कि वह अपनी कीमत कम नहीं करेंगे, अपनी वस्तु की कीमत एकदम वो फिक्स रखेंगे, कम नहीं करेंगे। अगर हम उनसे अब कीमत कम करवाने की कोशिश भी करेंगे तो वह अपनी जिद पर अड़े रहते हैं, अडिग रहते हैं। तो इस टाइप से हम इस वर्ड को याद रख सकते हैं कि ओब्डुरेट का मतलब भी जिद्दी या हटीला होता है। नेक्स्ट सिनोनिम है इसका हेड स्ट्रॉन्ग। हेड स्ट्रॉन्ग का मतलब भी जिद्दी या हटीला होता है। हेड स्ट्रॉन्ग में दो शब्द आ रहे हैं, फर्स्ट वर्ड इसमें आ रहा है हेड और सेकंड वर्ड आ रहा है स्ट्रॉन्ग। हेड का मतलब सिर होता है और स्ट्रॉन्ग का मतलब होता है मजबूत या ताकतवर। अब हेड स्ट्रॉन्ग को कैसे याद रखना है? किसी भी जिद को पूरा करने के लिए अपने हेड को स्ट्रॉन्ग बना लेना, मजबूत कर लेना, अपनी बात पर अडिग रहना, उसी को कहा जाता है जिद्दी या हटीला। तो इस टाइप से ये वर्ड भी बड़े आसानी से याद रख सकते हैं कि हेड स्ट्रॉन्ग मतलब अपने हेड को, अपने सिर को, अपने मस्तिष्क को स्ट्रॉन्ग बना लेना अपनी जिद को पूरा करने के लिए। नेक्स्ट सिनोनिम है इसका विलफुल। विलफुल का मतलब भी जिद्दी या हटीला होता है। इस वर्ड को भी बड़े आसानी से याद रख सकते हैं। विल मतलब इच्छा होती है और फुल का मतलब होता है पूरा करना, मतलब अपनी इच्छा को पूरा करने की जिद करना, वही जिद्दी या हटीला कहलाता है, उसी को विलफुल भी कहा जाता है। नेक्स्ट सिनोनिम है इसका इनफ्लेक्सिबल। इनफ्लेक्सिबल का मतलब भी जिद्दी या हटीला होता है। इस वर्ड को कैसे याद रखना है? इसमें फर्स्ट वर्ड आ रहा है इन, इन का मतलब अंदर होता है, और सेकंड वर्ड आ रहा है इसमें फ्लेक्सिबल। तो फ्लेक्सिबल को हम फ्लेक्स से लगाएंगे। फ्लेक्स जो होता है जो जगह जगह लगाए जाते हैं, तो उन फ्लेक्स को चिपकाने के लिए हमें बॉन्ड की ज़रूरत लगती है। तो बॉन्ड एक क्या होता है, गम होता है, जिससे उस फ्लेक्स को किसी जगह पर चिपकाया जाता है। तो इन से लगाएंगे अंदर और फ्लेक्सिबल को से लगाएंगे फ्लेक्स को अंदर से बॉन्ड लगाया जाता है ताकि वहाँ फ्लेक्स दीवार के ऊपर फिक्स रहे। और आप जानते हो फिक्स का मतलब जिद्दी या हठीला होता है, तो इनफ्लेक्सिबल का मतलब भी जिद्दी या हठीला ही होता है। नेक्स्ट सिनोनिम है इसका मूलिस। तो मूलिस मीन्स भी जिद्दी या हठीला होता है। इस वर्ड को बड़े आसानी से याद रखा जा सकता है। देखिए इसको कैसे याद रखना है, मूलिस का साउंड मूली जैसा आ रहा है और मूली क्या है, एक खाने का एक कंद होता है मूली। तो ऐसे याद रखना है कि मूली खाने वाले जिद्दी या हठीले होते हैं। वैसे मूली खाने वाले जिद्दी या हठीले हो या ना हो इसकी कोई गारंटी नहीं है, ये सिर्फ हम आपको याद रखने के लिए ही बता रहे हैं। ऐसा मत समझना कि मूली खाने वाले जिद्दी होते हैं, लेकिन याद रखने के लिए हमें ऐसा ही करना पड़ेगा कि जो मूली खाते हैं वो जिद्दी या हठीले होते हैं। तो मूलिस का मतलब भी जिद्दी या हठीला होता है। नेक्स्ट सिनोनिम है स्ट्रॉन्ग माइंडेड। तो देखिए स्ट्रॉन्ग माइंडेड हेड स्ट्रॉन्ग से मैच खाता है। तो हेड स्ट्रॉन्ग के बारे में हमने आपको बताया था, वह व्यक्ति जो अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए अपने हेड को स्ट्रॉन्ग बना ले, मतलब अपनी बातों पर अडिग रहे, उसी को हेड स्ट्रॉन्ग कहा जाता है और उसी को स्ट्रॉन्ग माइंडेड भी कहा जाता है। तो स्ट्रॉन्ग माइंडेड मतलब स्ट्रॉन्ग मतलब मजबूत होता है और माइंडेड का मतलब मस्तिष्क या दिमाग होता है। तो जो अपनी बातों अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए जो अपने माइंड को स्ट्रॉन्ग बना ले वही स्ट्रॉन्ग माइंडेड, उसी को जिद्दी या हठीला कहते हैं। नेक्स्ट सिनोनिम है इसका आयरन वेल्ड। आयरन वेल्ड को भी बड़े आसानी से याद रख सकते हैं। आयरन मीन्स लोहा होता है और लोहा कैसा होता है, बिल्कुल हार्ड होता है, कठोर होता है, स्ट्रॉन्ग होता है। और सेकंड वर्ड आ रहा है इसमें विल्ड। तो विल्ड मतलब will means इच्छा होती है, जो अपनी इच्छा को पूरा करने के लिए आयरन जैसा अडिग बन जाए, स्ट्रॉन्ग बन जाए, उसी को जिद्दी या हठीला कहा जाता है। तो इस टाइप से यह 10 synonyms हमने कंप्लीट कर लिए हैं ऑप्सिनेट के। तो ऑप्सिनेट का मतलब जिद्दी या हठीला होता है, स्टबन का मतलब भी जिद्दी या हठीला होता है, rigid, fixed, obdurate, headstrong, wilful, inflexible, mulish, strong minded, iron willed, ये सभी ऑप्सिनेट के synonyms हैं। I hope ये सभी वर्ड आपको बहुत अच्छे से याद हो चुके होंगे।
यदि आप इस वीडियो पर नए हो तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। और यदि आप मेरे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना चाहते हो तो मेरे व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, जहां से आप मेरा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। नेक्स्ट वीडियो में हम कोई नया रूट वर्ड लेकर आएंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।